Hello student, पिछले लेक्चर में हम लोग ने डेटा का जो प्रेजेंटेशन था, ग्रैफिकल प्रेजेंटेशन देखा था और ग्रैफिकल प्रेजेंटेशन में क्या क्या देखा था हम लोगों ने लाइन चार्ट, बार चार्ट और पाई डाइग्राम देखा था आज हम लोग देखेंगे histogram तेख बाइफिर से हम revise कर दें कि line chart कैसा था, bar chart कैसा था और pie chart कैसे बना था तो line diagram या line chart जो था वो line से हम represent कर रहे थे, means data को हम कैसे represent कर रहे थे, इस तरह से line के द्वारा represent कर रहे थे, और bar graph में हम कैसे represent कर रहे थे, means जो bar एक line जो थी, वो मोटी-मोटी line थी, उसकी width थी जो bar की, वो बराबर थी और equal gapping में थी, क्यानि जो bar ये उसकी चोड़ाई भी बराबर थी और जो दो नों के दो bar के बीची gapping थी, वो भी equal होनी चाहिए, इसी तरह line दो line के बीच की जो gapping है वो भी equal होगी, तो bar कैसे था, ये तो line हो गया, line chart और bar chart जो था, वो कैसे था आपका, इस तरह से bar के दोरा, represent gamins इस तरह से ऐसे, ये bar थे ये आपका क्या हो गया ये bar diagram हो गया ये आपका ये bar, ठीक है, तो equal चोड़ाई भी और बीच के gapping भी equal थी और pie chart कैसा था आपका मिन circle, ये circular था यहाँ पे जो components थे जितने ये इस तरह से ये denote करे थे, a, b, c ये जितने आपकी component की value थी, तो ये तो थे line chart, bar chart और pie chart ये हो गया, आज हम लो देखने histogram, तो histogram जो है, वो भी क्या है, bar की ही तरह होता है लेकिन क्या होते है, बार आपस में सटे रहते हैं, तो this is a type of bar graph किस type का है ये, bar graph type का है, but with the continuous data, लेकिन ये कैसे बनेगा, continuous data ये मेरा bar chart जो था, वो कैसे बन रहा था आपका, आपकी discrete series से बन रहा था, लेकिन ये histogram किस से बनेगा, आपका continuous data से बनेगा तो और क्या थे, ये histogram जो था, वो किसलिए बनाते हैं, means हम इस से mode find कर सकते हैं, easily हम mode, यानि जो histogram बनेगा, means highest value, means कौन सा rectangular है, जो highest जैसे भी इसमें है ये highest value को donate करेगा, तो highest value से हम mode भी इसका निकाल लेंगे तो histogram और bar में difference क्या है histogram जो बन रहा है, वो कैसे बन रहा है, बार की तरह है, बट continuous data से बनेगा और क्या होगा, ये बीच में capping नहीं होगी, इनकी मिन सब्सके histogram बनाएंगे, तो बात, इसमें gap नहीं है, no gap, तो ये तो था histogram, अब हम detail से देखते हैं, histogram को यहाँ पर देख लिजे, histogram हम डिटेल से देखने हैं, तो ये कैसा है, continuous frequency distribution, histogram जो है, वो क्या denote कर रहा है, continuous frequency distribution को, और क्या है, इनकी width is the proportional to class size, इनकी जो चड़ाई है, वो किसके proportional है, आपके class size की होगी, और दूसरा है, क्या height या area, means rectangle का जो area है, वो proportional किसे होगा, frequency से, तो अगर हमें बार बनाना है, तो बार हम कैसे बनाएंगे, बार अभी मैंने बताया, बार बनाने के लिए, means माल लिजे, कोई data है मेरा, माल लिजे, 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, और 40 से 50, ठीक है, ये तो हो गया मेरा class interval, अब frequency इसकी माल लिजे, 2, 4, 6, 8, 10, ये frequency होगी, तो इसका हम बार कैसे बनाएंगे, तो frequency हम y axis पे लिख लेंगे, इदर, और ये मेरा class interval हो गया, means 0, 0 से कितना है, 10, 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, ठीक, 30 से 40, 40 से 50, ठीक है, 50, 50 से 60, यहाँ पे लिख लिजे आप, 2, 4, 6, 8, 10, ठीक है, तो ये मेरी frequency होगी, ये मेरा class interval हो गया, ये होगी आपकी frequency, और ये class interval हो गया, तो अब हमें बार बनाना है, यानि 0 से 10 की frequency क्या है, 2, तो 0 से 10, means 2, ये हो गया, 10 से 20 कितनी है, 4, तो 4 पे हम जाएंगे, यहाँ पे 10 से 20, तो ये मेरा बार हो गया, 10 से 20, ठीक, फिर 20 से 30 कितनी है, 6, 20 से 30 कितना है, 6, means यहाँ पे हम जाएंगे, ये, ये, 30 हो गया, ठीक, ये 30 हो गया आपका, फिर 30 से 40 क्या है, 8, 30 से 40 कितनी है, 8, तो हम यहाँ पे 8 पे जाएं पहले, इस तरह से मिला दीजिए, ये, 8 हो गया, फिर 40 से 50 मेरी कितनी है, 10, फिर हम 10 पे जाएं, यहाँ पे ये 10 है, 10 से जाके, फ 20-30, यह 50, तो यह हो गया? नेया तो हिस्तो-ग्राम वो गया, तो नो इसला से किसे भी धेटा का हम हिस्तो-ग्राम बनाएंगे, यह तो थी रेखल-खेख्र etiase. यह अंजरा रखांगर का था हुआा, बार में बार में प supports our revised collections there, बार में भीच में गैंपंगत եी, इस तरह से इसमें बीच में गैपिंग थी इसमें क्या होगी गैपिंग नहीं होगी इस्टोग्राम में अब अगर continuous जो class interval है उसके बीच में different हो class interval जो है वो अगर different difference हो तो हम क्या करेंगे या ज़्यादा अगर data की value में 0 से न शुरू हो के आपकी 150-100 से शुरू हो जैसे माल लीजे इस data में इसमें क्या दिखा रहा है class interval कैसा 150-160, 160-170, 170-180, 180-190, 190-200 frequency दी है 5, 10, 15, 20, 10 तो अब इनका हम कैसे histogram बनाएंगे तो histogram जो है वो क्या है इसकी width जो है proportional to class size तो अब हम इसके लिए हम कहेंगे y-axis पे हमने क्या लिख लिख लिया frequency ये क्या है मेरा y-axis है ये y-axis हो गया ये x-axis है इस पे हमने frequency लिख लिख लिया frequency मेरी क्या है 5 है तो 0 से हमने शुरू किया 5, 10, 15, 20 ठीक है सबसे highest आपकी 20 है तो 20 तक आपने लिया ठीक highest अब सबसे 20 गई है तो 5, 10, 15, 20 अब 150, 160 यहां से तो ये हो गया 150, 160, 170, 180, 190, 200 तो 150 से 160 तक जो class interval है उसकी frequency कितनी है 5 यानि 165 पर 150 से 160 ठीक है तो ये हो गया 150 से 160 इसकी frequency क्या हो गई 5 इसके बाद 160 से 170 कि कितनी हो गई 10 तो 160 से 170 कि 10 तो पहले हम 10 पर point लगा लेंगे यहां पर फिर इसको इस तरह से जोड देंगे ये ठीक फिर 170 से 180 कितनी हो गई 15 तो 15 पर पहले यहां पर point लगा लेंगे इसके सीध में ठीक और इसके बाद से 170 से 180 170 से 180 कितनी हो गई 15 हो गई इसकी फिर 180 से 190 कि कितनी हो गई 20 तो फिर आप यहां पर फिर लगा लीजिए 20 पर 180 से 190 यह ठीक है 10 हो गया 10 से 10 पर हमने लगा लिए 190 से 200 यह क्या हो गया मेरा यह 200 पर हो गया 10 तो यह मेरा क्या बन गया आपका हिस्टोग्राम बन गया कि एक आयद चित्र बन गया मिन्स crying I have बन गया तो टाइप वन यह तो हमने देखा आप यहां पर हम देख रहे हैं कि काफी यहनि जीरो से 50 हो गया तो यह कृण्ट पौर यहां-पर यह हो गया कि आपका कि पृण्ट कॉर सब्सक्राइब हो कितनी कितने का था यानि 150 से 160 कि यह पिछ में 좌तली कंद है मगने कर्द है इस में ध्यानि समें 10 का है तो यह कैसे हो मिन्स में dal दिब्रेंस जो है रिंद सम्हें 10 का है difference तो इसलिए हमने इसको तो इसली बना लिया अब हम इसका अगर बनाते हैं next देखें type 2 adjust the class तो अगर इसका histogram जहें वो कैसे बनाएंगा इसका अगर बनाएंगे तो यह कैसे बनेगा जिरो से 9 उसके बाद फिर 10 से शुरू है 10 से 19 फिर 20 से 29 फिर 30 से 39 है तो आप यहाँ पर इसको देख लिएंगे इसको बनाने के लिए क्या करें अब इसका कैसे बनेगा यह है माल लीजी यह 0 तो 0 से क्या हो गया 0 से 9 फिर 10 से 19 फिर यहां पर यह 10 हो गया 10 से 19 फिर 19 से कितना है 29 फिर 20 से फिर 19 है फिर 20 20 से 29 फिर 20 से 29 फिर 30 से 39 फिर क्या है आपको यहां पर 30 से 39 यह 39 है अब फ्रिक्वेंस से देख लिए 5, 10, 15 और 20 है ठीक है तो यहां से हम शुरू करने 5, 10, 15, 20 यह हो गई तो 0 से 9 कितनी है 5 तो 0 से 9 यह हो गया 5 फिर 10 से 19 क्या हो गया 10 फिर यह हो गया 10 से 19 यह 10 हो गई फिर किया 20 से 29 15 तो 20 से 29 15 है तो यहाँ पर यह 15 है values की तो यहाँ से यह हो गया फिर किया 30 से 39 20 है 30 से 39 20 तो पहले हम 20 को मिलाया यह तो यह मेरा क्या है यह histogram गलत है यह ऐसे नहीं बनेगा wrong है कैसा होना चाहिए हमें सटे हुए होने चाहिए तो यह कैसा बन गया bar graph की तरह means bar chart हो गया यह हमें क्या बनाना है histogram तो इसमें हम क्या करेंगे अब इस से हमारा histogram नहीं बनेगा तो हम क्या करेंगे class को adjust कर देंगे यानि जो इनकी lower limit है और upper limit है इसमें lower limit में से 5 minus कर देंगे इसमें 0.5 0.5 minus करेंगे 0.5 plus करेंगे इस इधर minus करेंगे इधर plus कर देंगे तो जब हम इसमें minus करके plus कर देंगे तो यहां पे क्या हो गया जब हमने plus कर दिया तो point ये 5 हो गया 9 plus point 5 इसमें से minus करेंगे तो ये क्या हो गया 9.5 हो गया इदर फिर यहाँ पे हमने कर दिया plus कर दिया तो ये क्या हो गया 19.5 हो गया यहाँ पे minus कर दिया तो ये क्या हो गया 19.5 minus और यहाँ पे क्या हो गया ये 29.5 हो गया यह क्या हो गया, 30 है, तो यह 29.5, ठीक, यह पूरा-पूरा लिख लिजे, तो यह हो जाएगा, 19.5, 9.5 हो गया यह, यह हो गया, 19.5, यह हो गया, 29.5, और यह हो गया आपका, 39.5, ठीक, तो अब यह कैसा आ गया, रेगुलर में आ गया, मिन्स रेगुलर या यूनिफॉर्म में आ गया, अब हम इससे बना लेंगे, तो यह क्या हो गया, मेरा, 19.5, इस तरह स्फिर यहां पे देख लिजे, यह था मेरा, मिन्स क्या है, 0 से 9.5, इसके बाद है, 9.5 से 19.5, फिर 19.5, 19.5 से क्या है, फिर 19.5 से 29.5, फिर 29.5, फिर 29.5 से 39.5, फिर 29 से 39.5, फिर 29 से 39.5, थीक, अब फ्रिक्वेंसी देख लिजे, 0 से 19.5 कितनी है 5 तो यहाँ पे frequency denote कर लिजे 25 10 10 15 20 सबसे highest मेरी 20 है तो 25 तक आप ले लिजे 25 ठीक है तो 0 से 29 क्या है आपका 5 यह हो गया 5 फिर क्या है 5 हो गया फिर 9.5 से 19.5 क्या हो गया 10 19.5 क्या हो गया आपका 10 यह 10 हो गया फिर क्या है आपका 19.5 से 29.5 कितना है 15 19.5 से 29.5 कितना है 15 तो यह हो गया 15 फिर कितना है 29.5 से 39.5 कितना है 20 तो यहाँ से यह 20 ठीक है थोड़ा और इधर लिख लिए 29.5, 39.5 ये हो गया तो ये ग्राफ जो है आपका ऐसे बनेगा मिन्स हमें क्लास में क्या करना पड़ा एड्डेस करना पड़ा क्लास को तो क्लास हम एड्डेस करेंगे कब जब मेरा क्लास इंटर्वल यू यूनिफॉर्म नहीं है इसमें देखे यहां पर एक सीरीआ बीच में गैपिंग हो राया यहां 9 यहां 10 है फिर यह 19 यायां 20 यह बीच में कितने का डिफ्रेंस है वन का तो जितना difference होता है उसका half हम लेते हैं जितना भी इन दोनों के बीच में means upper limit और यह जो lower limit के बीच में different है इन दोनों का difference है उसका हम half लेंगे तो दोनों का difference क्या है आपका 1 है तो उसका half हम करेंगे यानि 0.5 तो यह हम 0.5 जो है हम इसमें इदर से घटा देंगे lower limit से और upper limit में हम जोड देंगे तो यह तो था class को adjust करेंगे अब next type है adjust the frequency अब हम frequency को adjust करेंगे अब इसमें देखें जो class interval है वो भी regular formula नहीं है means यह class interval इसमें कैसा है यह question हम देखें 0 से 20 फिर 20 से 30 30 से 50 50 से 80 ठीक है तो इसके बीच में कितना difference है 0 से 20 20 का difference है और 20 से 30 इस class में कितनी का difference है 10 का ठीक है 20 से 30 जो है इसके बीच में कितनी का difference है 10 का 30 से 50 इसके बीच में कितनी का difference है 20 20 यानि 30 से 50 है इसके बीच में कितने का difference है 20 का अब 50 से 80 इसके बीच में कितने का difference है 30 30 का यानि difference जो है class interval में वो regular नहीं है इस regular है means different different class interval है उनका जो अंतर है वर्ग अंतराल जो है इसमें देखें 0 से 20 में कितने बीच में अंतर हो गया 20 का 20 से 30 में कितना हो गया 10 का 30 से 50 में कितना हो गया 20 का और 50 से 80 में 30 का frequency तो यह दी हुई है तो अब यहाँ पर करेंगे adjust the frequency means जो हम इनका rectangle बनाएं means जो add बनाएंगे वो उनकी चोड़ाई यह जो थी यह बराबर नव होके means हम क्या करेंगे घटा देंगे थोड़ा means यह जो यह जो आयक बना रहा था या जो rectangle बना रहा था इनको हम थोड़ा घटा देंगे और इनका whole area मिन्स यह जो आयत का यह है यह बन रहा था तो इनको हम क्या कर देंगे थोड़ा छोटा कर देंगे और पूरे whole area का जो छेतरफल है वो बराबर आएगा इसी के तो मिन्स हम उनकी लंबाई को थोड़ा घटा देंगे तो हम area जो है वो equal होगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे इसके लिए पहले हम adjust करेंगे frequency को तो अब हम इसके लिए दोनों का माल लीज़े यह age group था और यह person थे mean 0-10 age group के 8 लोग थें 20-30 age group के 15 लोग थें 30-50 age group के 20 लोग हैं तो यह तो age group हो गया 0-20, 20-30, 30-50, 50-80 ठीक है person कितनी हो गई means यह क्या हो गई आपकी frequency हो गई तो अब इनका class interval है जो difference है वो हम पहले यहाँ पर लिखनेंगे difference कितना है तो इन दोनों के बीच में difference कितना है 0-20 के बीच में difference कितना है 20 का difference है और 20-30 के बीच में difference कितना है 10 का और 30 से 50 के बीच में difference कितना है 20 का बीस का ठीक है और 50 से 80 के बीच में difference कितना हो गया 30 का तो यह तो हमने class interval के difference पहले लिखने की जो आपका class है उन class में कितने कितने का difference है तो यह regular form में नहीं है means एक gel size में difference नहीं है तो अब हम क्या करेंगे इसके लिए जो हम area लेंगे means height of rectangle कैसे निकालेंगे means उसका छेतरफल निकालते है तो टोटल यह जो area का यह छेतरफल आएगा तो यह इसके हिसाब से यह चोड़े भी ग्राब बन जाएंगे पतले भी ग्राब बन जाएंगे तो uniform with नहीं होगी means वह uniform with के नहीं होगे तो कैसे निकालेंगे दोनों का जो बीच का difference है तो class interval का difference था वो कितने का आया था 20 तो एक हम को uniform with लेंगे माल लीजे हमने 10 की चड़ाई लेंगे कि आयद हमें चड़ाई का होना चाहिए तो 10 ले लिया तो इसके लिए जब हम निकालेंगे तो 10 upon 20 into frequencies से multiply कर देंगे तो कितना हो गया 8 जब इनको काटेंगे 10 10 to the 20 और इसे divide कर देंगे यानि 4 तो यह क्या हो गया 4 इसी तरह 15 के लिए हम निकालेंगे 15 के लिए कितना मैंने लिया था 10 uniform with तो 10 upon 10 into 15 तो कितना हो गया यह 15 ही हो गया 20 के लिए हमने लिया 10 upon 20 into 20 frequency कितनी है 20 तो 20 हो गया इन दोनों के बीच में difference कितना है 30 का तो 10 upon 30 into 15 यानि 5 तो यह क्या हो गया यह हमारा निकल गया आयत की हाइट यानि जो हम rectangle बनाएंगे उसकी यह मेरी हाइट निकली means 0 से 20 वाला जो rectangle बनेगा means यह act बनेगा वो कितने हाइट का बनेगा 4 20 से 30 वाला कितनी का बनेगा आपका 15 उचाई का 30 से 50 वाला कितनी उचाई का बनेगा 10 और 50 से 80 वाला कितनी उचाई का बनेगा 5 इतना क्लियर हो गया अब देखें यहां पर हम यह हिस्टोग्राम जो है वो बना के यहां पर बताया गया है तो जीरो से 10 का जो उचाई थी 0 से 20 तो यह तो हो गया 10 20 30 40 50 ठीक है यह तो हमने एज ले लिया तो 0 से 20 यानि 0 से 20 है तो 10 भी इसमें तो यह चोड़ा बना और क्या बना 0 से 20 का कितनी हमने लिए उचाई 4 तो 4 हमने लिए यहां तक 5 हो गया यहां पर यह 5 हो गया तो इससे थोड़ा से नीचे तो 0 से 20 तक यह इसकी हाइट कितनी हो गई 4 फिर दूसरा क्या है 20 से 30 इसकी हाइट कितनी हो गई 15 यह वाली यह देखे 0 से 30 की height यानि 0 से 30 वाली बीच में जो uniform gaping था तो इसलिए इसकी height कितनी है 15 तो यह हमने 15 पर बना लिया 20 से 30 फिर 30 से 50 की height है वो कितनी है आपकी 10 तो 30 से 50 तो 30 से 50 यह थोड़ा चोड़ा बीच में क्या आ रहा है 40 भी आ रहा है तो 30 से 50 है इसकी कितनी हो गई आपकी 10 हो गई यह 10 पर बना लिया गया फिर 50 से 80 50 से 80 की कितनी है 5 height कितनी है 5 तो यह जो rectangle बनेगा 50 से 80 पर बनेगा और इसकी height कितनी हो गई 5 तो यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं जो आयत बन रहे हैं वो different different चड़ाई के बन रहे हैं और उचाई के बन रहे हैं तो यह लेकिन इनका जो छेत फल है जो area है वो पूरे value के बराबर होगा मिन्स इस पूरे area जो है वो total frequency डिनोट करेगा तो यहाँ पर क्या adjust हो रहा है frequency adjust हो रही है तो यह तो था इनके डिफरेंट टाइप के तो यह frequency जो polygon था वो कैसे बनता है जो frequency polygon है मिन्स जो हम histogram बनाए थे उस histogram के जो rectangle बन रहे हैं मिन्स जो मेरे आयत बन रहे थे उसके top पे जो mid point है उस point को हम जोड दे जाएंगे स्टेट लाइन से जब हम जोड देंगे और उससे जो हमें कर्व मिलेगा वो क्या कहलाता है मेरा frequency polygon जैसे बता दे यह था आपका यह histogram इस तरह से यह histogram है मिन्स histogram है तो यह जो मेरा rectangle बन रहे है मिन्स यह जो rectangle बन रहे है इसके mid point मिन्स यह जो mid point है इसको हम स्टेट लाइन से ऐसे जोड देंगे तो यह जो मेरा curve मिलेगा यह क्या कहलाएगा frequency polygon और इसको क्या करते है मिन्स प्रिवियस तो इसको यहाँ एक जो इसके पहले वाले आयत है उससे हम इसके mid point से यहाँ से जोड देंगे और इसके mid point से इसके mid point यह है मिन्स यहाँ से जोड देंगे तो यह जो मेरा curve बना यह क्या मिला हमें frequency polygon और इसके definition हम देख ले join the upper mid point of rectangles मिन्स जो mid point यह rectangle का जो upper mid point है उसको हम क्या करेंगे जोडेंगे इन histogram का by the straight line अगर हम straight line से जोड देंगे तो जो हमें curve मिलेगा वो क्या कहलाएगा frequency polygon अब यह किसके proportional होता है width, proportion to class size इनकी यह जो चौड़ाई है वो किसके proportional है class size के और जो area है इसका यह जो पूरा area है यह area किसके proportional है frequency से मिन्स यह जो पूरा इसका area में मिलेगा वो किसके proportional मिलेगा frequency की होता है तो अब कैसे हम frequency polygon प्राप्ट करेंगे कैसे बनाएंगे join the mid point of top of all these rectangle पहले आप histogram बना लेंगे उस data से और उसके बाद हम क्या करेंगे उस point की frequency जो top है उसका mid point ले लेंगे ठीक है उस data से पहले हमने क्या बना लिया एक histogram बना लिया और histogram के mid point को हमने state line से जोड दिया join this curve with the x-axis और last में हम ये मेरा x-axis था ये y था तो x-axis पे जोडेंगे उसको x-axis पे जोडने के लिए हम क्या करेंगे joining mid point of previous to first यानि जो पहला है ये पहला जो हमें मिला था आपका rectangle ये वाला तो इसके पहले वाले के mid point से मिल्स यहां से हम जोड देंगे and next to last और अगले जो last ये जो last का है इसके हम अगले next वाले mid point से हम जोड देंगे तो ये हमें frequency polygon मिलेगा अब इसका एक example हम देख ले माल लीजे मेरा question ये है class interval जो है class interval मेरा हो गया 0 से 10 10 से 20 20 से 30 30 से 40 और 40 से 50 ठीक है frequency हम यहां ले ले आपके 5 10 20 15 और 10 ठीक है 15 और 10 ये होगी मेरी frequency अब हमें ये मेरा question हो गया ये class interval है ये फ्रिक्वेंसी इससे हमें क्या बनाना है frequency पॉलिकोर्न बनाना है तो अब कैसे बनाएंगे पहले हम इसका वो बनाएंगे हिस्टोग्राम बना लेंगे तो ये हमें लिया एक सेक्सस पे 0 से 10 10 20 30 40 50 ठीक है 50 तक है तो आप 60 तक ले लिजे means 60 यहाँ पे highest value जो है frequency की कितनी है 20 यानि 25 तक ले लिजे 0 से 5 10 15 20 25 ठीक है तो अब हमें हिस्टोग्राम बनाने के लिए क्लिए क्या करना है 0 से 10 कितनी है 15 यानि 0 से 10 कितनी है 5 है 5 है तो 0 से 10 यह हमने ले लिया 5 फिर 10 से 20 कितना है 10 तो 10 पे हम जाएंगे 10 से 20 ये 10 है मेरा 10 से 20 की जो हाइट है वो क्या होगी फ्रिक्वेंसी 10 है तो ये 10 हो गया फिर 20 से 30 कितनी है 20 तो 20 से 30 हमें कहां तक जाना है 20 मिन्स यहाँ पे है ये पहले 20 पे लगा लिजे ठीक है अब इसको स्टेट ऐसे मिला दीजे ये तो ये हो गया आपका फिर 30 से 40 कितनी है 15 30 से 40 वाला जो आप टैंगी ले 15 तो पहले 15 पे आप जाएए यहाँ पे ये 15 हो गया फिर यहाँ से इसको ये मिला दीजे ये 15 हो गया ठीक 15 के फिर 40 से 50 कितनी है 10 यानि 40 से 50 जो है वो 10 पे पहले 10 पे आप जाएंगे ये सीधा रखिएगा इसकेल से बिनाएगा तो ये इस तरह से ये हो गया तो ये तो मेरा भी बना हिस्टोग्राम अब इसके मिड़ पॉइंट मिन्स ये जो मिड़ पॉइंट है ये इसको हम क्या करेंगे स्ट्रेट लाइन से जोड देंगे मिन्स ये स्ट्रेट स्केल रखिए आप ऐसे कीज़ दीजे ये ठीक अब क्या करना है प्रिवियर्स तू फॉस्ट यानि पहले वाले क्लास है मिन्स हमें आगे इसको यहाँ पे ये इसको यहाँ पे जोड देना है ठीक है और क्या है नेक्स टू लास्ट जो लास्ट क्लास है उसके यहाँ पे एकमाल लीजे कि हमारे एक और रेक्टैंगिल है तो उसके मिड़ पॉइंट पे यहाँ से इस तरह जोड देंगे तो ये मेरा क्या मिला आपका frequency polygon ये जो curve हमें मिला वो क्या हो गया frequency polygon दूसरा तरीका भी है ये है आपका data है तो इसको हम क्या करेंगे इसका midpoint निकाल लेंगे तो यहाँ पे इसका midpoint भी निकाल के भी कर सकते हैं तो यहाँ पे एक और हम midpoint से भी बना लेंगे midpoint हो गया यानि midpoint निकालने के लिए हम क्या करते हैं lower limit upper limit को जोड़के 2 से हम divide कर देते हैं तो दोनों को जोड़ा तो 10 हो गया ये क्या हो गया 5 हो गया ठीक है इसके 10 2 से divide करेंगे तो 5 इनको divide करें यानि 10 और 20 कितना हो गया 13 यानि इनकी midpoint क्या हो गया 15 30 और 20 कितना हो गया 50 50 का half कर देंगे यानि 25 ठीक है फिर 30 और 40 कितना हो गया 70 70 हो गया तो 35 और ये कितना हो गया 40 और 50 को हम जोड लेंगे तो कितना हो गया 90 और 90 का half कर देंगे यानि 45 ये तो ये मेरा mid point हो गया mid point पे ये frequency इससे भी हम बना सकते हैं तो ये क्या हो गया 5 यहाँ पे ये 5 पे आ गया यहाँ पे क्या आ गया ये 15 यानि ये 15 पे आ गया ये 5 पे आ गया ठीक है 5 पे 5 ये height गई है मेरी फिर 15 पे 10 गई है यानि 15 पे ये 10 गई है 25 पे 20 तो यहाँ पे ये 25 है और ये 20 ये 25 पे ये 20 फिर 25 पे 15 तो यह 30-40 के बीच में यह है मिल्स 35 है इस पे कितना है 15 यह ठीक, इसके बाद 45 पे 10 है तो 50 और इसके बीच का हो गया, 40-50 के बीच का हो गया 45 हो गया और यह कितनी गई है आपकी 10 पे गई है तो यहाँ पी यह वैल्यू 10 तो ऐसे भी आप बना सकते हैं मिड़ पॉइंट से तो यह मेरा क्या बनेगा आपका मिंस यह आपका रेक्टैंगिल ना होके सिर्फ यह शो करेगा इस तरह से